Hello friends, exercise 3.3 से क्वेश्चन नंबर 10 करेंगे। Explain how this figure is a trapezium. Book के अंदर 3.26 फिगर दे रखी है, आपको एक्सप्लेन करना है कि ये फिगर trapezium क्यों है। Which of its two sides are parallel, और ये भी बताइए कि इसकी कौन सी दो साइड्स पैरेलल हैं। तो trapezium एक ऐसी फिगर होती है जिसके अंदर दो साइड्स तो होती हैं पैरेलल और दो साइड होती है नॉन पैरेलल। और पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी हमने सेवन्थ क्लास में पढ़ी है कि जैसे अगर ये दो लाइंस पैरेलल हैं और इनको ये ट्रांसवर्सल काट रही है तो अंदर की तरफ जो एंगल्स बनते हैं इन्हें बोलते हैं interior angles on the same side of transversal, और इनका जो सम है ये होता है 180 डिग्री। तो अगर इनका सम 180 डिग्री है तो फिर ये जो दो लाइंस है ना ये पैरेलल होंगी। अब इसी प्रॉपर्टी का यूज हम यहाँ पे भी करेंगे। यहाँ हमें ये जो दो एंगल्स दे रखे हैं ना, ये इन दो लाइनों के बीच में और ये एक ट्रांसवर्सल का काम कर रही है, ये जो एम एल लाइन है। अगर इन दोनों का सम 180 डिग्री हो जाता है तो हम ये बोल सकते हैं कि एन एम और के एल लाइन जो है ये पैरेलल है। और अगर इस फिगर के अंदर एक सेट अपोजिट लाइंस का जो है एक सेट अगर पैरेलल हम दिखा दें तो फिर हम बोल सकते हैं कि एक trapezium है। तो यहाँ से हमें शुरुआत करनी है, ये जो एंगल्स हैं इनका हमको हेल्प लेनी है। तो इनका सम हम निकालेंगे पहले कि देखते हैं ये सम कितना आता है। तो angle L plus angle M, L की वैल्यू है 80 डिग्री और एम की वैल्यू है 100 डिग्री। इनका सम जब मैंने किया तो ये आया है 180 डिग्री। तो सम तो ये आ गया है 180 डिग्री। हमें ये भी बोलना पड़ेगा कि ये interior angles on the same side of transversal है। तो ये तो है एक रिजल्ट नंबर 1। अब हम ये भी बोलेंगे कि also they are interior angles on the same side of transversal. ये जो दोनों एंगल्स हैं और ये हमारी ट्रांसवर्सल का काम कर रही है, इन लाइनों को यही तो काट रही है एम एल लाइन, तो ये ट्रांसवर्सल के एक ही तरफ के अंदर के एंगल्स हैं। Also they are interior angles on the same side of transversal, ये सेकंड बात होगी। तो therefore from 1 and 2, from 1 and 2 हम बोल सकते हैं कि जिन लाइनों के बीच में ये एंगल आ रहे हैं यानी कि एन एम और के एल ये पैरेलल है। तो therefore from 1 and 2 N M is parallel to K L.
अब जब हमने इस फिगर के अंदर एक अपोजिट लाइंस का जो सेट है वो पैरेलल दिखा दिया, तो यानी कि ये trapezium है, एक ही पैरेलल लाइन का अपोजिट पैरेलल लाइंस होती हैं trapezium के अंदर। तो अब हम बोल सकते हैं so K L M N is a trapezium. यहाँ जो क्वेश्चन है ना, ये इस तरह से बोला है कि जैसे आप पहले तो इसको trapezium दिखा दो, फिर ये बता दो कि लाइंस कौन सी पैरेलल है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। पहले आपको लाइंस पैरेलल बतानी पड़ेंगी कि ये दो लाइंस पैरेलल है, फिर आप बोलोगे कि इसलिए ये trapezium है क्योंकि इस फिगर के अंदर ये दो लाइंस पैरेलल है। क्वेश्चन खत्म।